किसी भी चीज के हम एडिक्ट हो जाते हैं उस एडिक्शन को कैसे खतम किया जए लेकिन ध्यान देए जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ तीन चीज रोग है रोग का कारण है और फिर उसके बाद रोग का निवारण है अगर ये तीन प्रॉसेस से कोई भी व्यक्ति नहीं गुजरता तो वो अपने रोग वो अपनी समस्याओं का निदान नहीं कर सकता तो बिल्कुल सेम फिलासफी कि यहां पर भी मैं लागो करना चाहूंगा एडिक्शन इसका एक उदारण एक अपने जीवन से मैं लूँगा बच्पन में लगभग 2.5 साल का उमर का रहा हूंगा मैं तो बहुत मिट्टी खाता था और इतना ज्यादा खाता था कि परिवार के बहुत सारे सदस्यों ने मुझ पर पहरे लगाना शुरू कर दिया और सब लोगों ने यह देखना शुरू कर दिया रोखना कि यह खाने ने पाए किसी तरह से कि उसके बावजूद भी मैं मिट्टी खा लिया करता था क्योंकि उस समय गाउं में छोटे से गाउं में रहता था मेरा कहने का मतलब है कि मेरे पूरे परिवार वालों ने यह जानने की कोशिस नहीं की कि यह बच्चा आखिर मिट्टी क्यों खा रहा है उस बच्चे के बारे में कि मिट्टी क्यूं खा रहा है ये जाने की कोशिस बिलकुल नहीं की उसे रोकने की कोशिस की गई कि ये एडिक्ट हो गया है उस मिट्टी का और इसे रोक दिया ज़िए नहीं तो इसका brain इसकी body में उसका negative effect पड़ेगा क्योंकि दिन बर मिट्टी खाता था अगर मैं देखूं उस समय ये जान लिया गया होता कि इस मिट्टी खाने का क्या कारण है और उस कारण का निवारण कर दिया गया होता तो मैं मिट्टी खाना बंद करते था लेकिन ये जाने की कोशिस नहीं थे ये brain को बिलकुल रोकने की कोसिस की गई कि ये मिट्टी ना खाने पाए चार-छे लोगों को लगा भी आगे आसपास फिर भी नहीं रोग पाए अंत में ये हुआ कि ओज़ाडने फुकने वालों को बुलाए गए ज़ाडने फुकने वाले भी आए ultimately कुछ भी नहीं हुआ खाता रहा मिट्टी दो मेहने के बाद अपने आप रुखे ये लगभग सौ में दस बीस बच्चों को तो होता है गाउं में तो अक्सर होता है ये मिट्टी खाने का चौक खाने का और दीवाल के निकालने दीवाल से पेंट निकाल के खाने का ये सब चीज़ें मेरा कहने का मतलब है कि दो मेहने के बाद अचानक मैंने छोड़ दिया वो मिट्टी खाना वो इसलिए क्योंकि जो चीज मिट्टी से खाने से मिल रही थी वो फुल्फिल हो गई उसके बाद ब्रेन को नीड नहीं थी ब्रेन नहीं मागा ब्रेन दबाव नहीं देता था मेरा कहने का मतलब है कि मेरे बॉडी में कैल्सियम कम था उस ब्रेन को ये पता था कि उस मिट्टी में ही कैल्सियम है क्योंकि उसे खाना नहीं दिखता था खाने में calcium मिलता तो मिट्टी ना खाता पर खाने में proper calcium नहीं था तो वो मिट्टी को ढूड़ के खाता था मिट्टी को चाट को खाता था brain इतना powerful होता है कि brain को अगर deficiency किसी चीज की हुई तो वो आपको by force आपकी senses को forcefully दबाव दे देगा और खाने पर मजबूर कर देगा इधादर की जीज़े जहां पर calcium है जहां पर वो चीज की deficiency है और जहां पर उसको मिल जबता है और जब पूरा हो जाएगा तो खतम कर देगा दो मेहने के बाद वो मिट्टी खाना बंद हो गया मेरा कहने का अत है कि जिस बच्चे को ये कहा गया था कि ये एडिक्ट हो जाएगा वो एडिक्ट हुआ नहीं हमारा brain केवल energy का उरजा का फूखा है अगर आप इस brain को इधर से energy positive side से मिल रही है तो ठीक है अगर उस side से नहीं दोगे तो वो एक दूसरी side को ढूंड़ेगा अगर juice और पानी से उरजा उसको नहीं मिल रही है तो वो दूसरी side चला जाएगा दूसरे liquid के side जाएगा दूसरे drug के side जाएगा उसको उरजा चाहिए उसको उरजा से मतलब है उसके उपर जितना burden डालोगे उतना उसको ज़्यादा उरजा चाहिए क्योंकि burden डालने पर वो कमजोरी feel करेगा कमजोरी feel करेगा तो वो relaxation चाहेगा और उरजा के बाद ही वो relaxation होईगी इसलिए सौ में 99 लोग जो दिन भर काम करते हैं हाइपर होकर के बहुत हाइपर होकर के काम करते हैं वो रात में जब घर पहुंचते हैं तो उनको दो-तीन चीज़ें करने पड़ती हैं सामान्य भोजन से ब्रेन उरजा नहीं निकाल पाता एक्स्ट्रेक्ट नहीं कर पाता तो वो क्या करते हैं कि वो ड्रिंक लेते हैं अल्कोहल लेते हैं क्योंकि अल्कोहल में fermented sugar हाई है 90% fermented sugar है और ब्रेन जब शुगर को excess यूज़ करता है fermented sugar को even कि normal sugar को भी वो नहीं कर पाएगा क्योंकि आपने 24 घंटे में इतना उसे मारा हुआ है कि वो क्या करेगा बचारा तो fermented sugar को जब लेता है तो वो relaxation feel करता है thoughts float करते है thoughts उस पर दबाव नहीं डाल पाते हैं और ये कई वरसों तक चलता है तो आप साम को सुचते हैं कि उस alcohol या कोई drug लेने पर हमारा मुन शांत हो जाता है enjoyment होती है muscles relax हो जाता है brain हलका हो जाता है ये सब आफ फील करने लगते हैं अन्तता यहीं होता है कि कुछ वरसों के बाद आप अपने आपको addict feel करने लगते हैं लेकिन यहीं पर अगर हम इस कारण को समझ लें कि addiction का brain की addiction का कारण उसकी energy है वो energy यहां से ले रहा है हम energy के source को यदि बदल दें energy दूसी तरफ से लेना शुरू कर दें तो इनको कोई रिष्टेदारी थोड़ी ने अल्कोहल से वो यहां से बजाए वहां से लेने लगेगा उसको satisfaction चाहिए और यदि वो satisfied है तो वह आपको satisfied किया रखेगा नहीं तो आपको परिशान करेगा अगर आपने मैंने तो यहां तक देखा है कि कुछ लोग को बिलकुल रूम के अंदर बंद कर दिया जाता है जो एडिक्टिव या अल्कोहल से बहुत पीडित होते हैं बहुत जादर ड्रगी होते हैं उ प्रिशों को सिवा है सिम्पल फूड के वो अपनी ही सरीर को काट करते अपने ब्लud से निकालने लगते हैं कुछ लोग अपने ब्लड को पीने लगतेnova काटम १। परे इतना पावरफुल है कि वह सेंसेस को अपनी हैं फाइब करने के लिए अपर जयाने के में उसके पास और कोई सोस ही नहीं यहीं five senses ही तो है लेकिन हम यह यह एडिक्षन की बात करें इसके solution की तो क्या है solution यही कि आप और जा को change करें पुर्जा में सबसे पहले और जाओ जितने भी ड्रगी यह जितने भी अडिक्टिट पीपल होते हैं अडिक्टिब brain होता है इसका मतलब है कि उसको बहुत जल्दी stress बहुत जल्दी तनाव और बहुत जल्दी hyper हो रहा है इसका मतलब यह है कि वो अपनी अंदर की उर्जा को बहुत जल्दी निकाल भी रहा है तो उतनी ही जल्दी उसको उर्जा चाहिए और जल्दी उर्जा के लिए अल्कोहल ये ड्रग ही होता है नामल दाल चावल से कोई जल्दी उर्जा नहीं मलते इस से पॉजिटिव वे में अगर जल्दी उर्जा चाहिए तो oxygenation प्रनाया हूँ immediate बिना liver पर burden डाले बिना kidney पर burden डाले बिना lung बिना और किसी अंगों पर burden डाले immediately आप lungs की rhythmic movement से rhythmic मैं तह रहा हूँ unrhythmic नहीं lungs की rhythmic movement से आप अपने mustis को immediate और जा दे सकते हैं शान्त कर सकते हैं और वही से hormonal secretion करवा सकते हैं जो एक unnecessary negative chemical के थूँ आपने दिया था तो problem solved आपकी senses में कोई addiction के लक्षन नहीं है आपके brain के cells में कोई addiction के लक्षन नहीं होते हैं brain का cells हमें brain का cells energy का खुका हुआ होता है इसकाहाँ झापका बुआ होता है और जर जका झापक होता है क्याफिशण पाम पापके खुआण